नमस्कार, हमारे YouTube channel Safal Study IQ में आपका स्वागत है। पाँच नवंबर 2021 को एक लेटर रिलीज हुई है। लेटर रिलीज किया गया है, देख सकते हैं मुख्य सचिव के द्वारा, JHARKHAND के मुख्य सचिव के द्वारा। और किनको किनको लिखा गया है तो सभी अपर मुख्य सचिव को, सरकार के सभी प्रधान सचिव को, सरकार के सभी सचिव को, सरकार के सभी प्रमंडलीय स्तरीय आयुक्त को, सभी उपायुक्त को, यानी सभी डीसी को, सभी जो है कमिश्नर को, सभी जो है सभी मतलब सचिव को लिखा गया है। क्या लिखा गया है और इसमें बहुत सारे अटकलें लगाए जा रहे हैं कि क्या जो है नवंबर दिसंबर तक जो भी पेंडिंग रिजल्ट है उसका नियुक्ति पत्र दिया जाएगा और जो है नवंबर दिसंबर तक बहुत सारी वैकेंसियाँ आएगी, क्या कुछ होगी। क्योंकि आगे दोस्तों आपको पता पता होगा कि सरकार जो है पंद्रह नवंबर को कुछ बड़ी घोषणा करने वाली है और उसके बाद जब सरकार का दो वर्ष का कार्यकाल पूरा हो जाएगा उस, उस वक्त जो है क्या कुछ करने वाली है, नया नया क्या घोषणा करने वाली है और किनको किनको नियुक्ति पत्र देने वाली है, इस कारण जो है बहुत सारे अटकलें लगाई जा रही है। तो ये देख सकते हैं ये जो रिलीज हुआ है लेटर वो पाँच नवंबर दो हज़ार इक्कीस को चूंकि रिलीज हुई है। और यहाँ पर देख सकते हैं राज्य स्थापना दिवस पंद्रह नवंबर एवं सरकार के दो वर्ष पूर्ण होने के उपलक्ष्य में जो है उनतीस दिसंबर 2021 को आयोजित होने वाले कार्यक्रम के संबंध में क्या कहा जा रहा है, तो निर्देशानुसार कहना है कि राज्य स्थापना दिवस कब है, पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस, सॉरी पंद्रह नवंबर है। तो पंद्रह इस साल के पंद्रह नवंबर 2021 को जो है सरकार के दो वर्ष पूरे होने पर जो है उनतीस दिसंबर 2021 को जो है तथा इन दोनों दिवसों के बीच अवधि में निम्नांकित कार्यक्रम के आयोजन का निर्णय राज्य सरकार द्वारा लिया गया है। क्या क्या कार्यक्रम का निर्णय लिया गया है यहाँ पर नीचे दी गई है, देख सकते हैं। सबसे पहले दी गई है कि 15 नवंबर 2021 को जो JHARKHAND स्थापना दिवस कार्यक्रम का आयोजन प्रोजेक्ट भवन के द्वितीय तल पर अवस्थित नए सभागार में सीमित संख्या में उपस्थित होकर किया जाएगा। यानी पंद्रह नवंबर का कार्यक्रम जो है कहाँ किया जाएगा, तो प्रोजेक्ट भवन के द्वितीय तल में किया जाएगा। और इसके बाद यहाँ पर आज देख सकते हैं इस कार्यक्रम में राज्य सरकार की कुछ महत्वपूर्ण योजना का जो शुभारंभ किया जाएगा, नई परियोजना का शिलान्यास किया जाएगा, पूर्ण हो चुकी योजना का उद्घाटन किया जाएगा, नियुक्ति पत्र यहाँ पर ध्यान से देखिए, नियुक्ति पत्र तथा परिसंपत्ति का वितरण किया जाएगा। यानी कुछ नियुक्ति पत्र भी हो सकता है कि बांटा जाएगा। अब किन लोगों का नियुक्ति पत्र बांटा जाएगा ये तो कहना मुश्किल है, क्योंकि अभी तक तो देख सकते हैं कुछ भी ऐसा है नहीं कि तुरंत नियुक्ति दे दिया जाए। आगे पाँच नंबर पॉइंट जो आप लोगों के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ध्यान से देखना चाहिए। दिनांक पंद्रह नवंबर दो हज़ार इक्कीस तथा उनतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को आयोजित होने वाले कार्यक्रम में अधिक से अधिक नियुक्ति पत्रों का वितरण हो सके, इसके लिए प्रत्येक विभागीय सचिव द्वारा उनके विभाग में, में प्रक्रियाधीन नियुक्तियों की समीक्षा कर ली जाए तथा उन्हें फास्ट ट्रैक की कार्रवाई की जाए। अनुकंपा से संबंधित विचाराधीन नियुक्तियों पर आवश्यक कार्रवाई कर उनतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को जो उनतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को इनका नियुक्ति पत्र वितरण किया जाए। तो इसमें अटकल यह लगा जा रहा है कि जो भी पेंडिंग रिजल्ट है, खासकर टीजीटी का और जो पंचायत सचिव का इनका रिजल्ट दिया जाए।
दिया जा सकता है, ऐसा उम्मीद लगाया जा रहा है। लेकिन दोस्तों कहा जाए तो अभी सरकार उतना हड़बड़ी में नहीं है। जहाँ तक नियुक्ति पत्र की बात है तो नियुक्ति पत्र तो दो चार खिलाड़ी को देके या दो चार इस तरह का अनुकंपा के नौकरी देके या फिर दो चार जो है जो भी पंद्रह वित्त आयोग के द्वारा नियुक्तियाँ निकली हैं उन नियुक्ति पत्र को दे के या फिर जो भी आ, आपका जो अनुबंध द्वारा जो नियुक्ति हो रही है या फिर रोजगार मेला के द्वारा जो नियुक्ति हो रही है उन सब नियुक्ति पत्र बांट के भी जो सरकार अपना इस पर भी सरकार अपना जो है छाप छोड़ने की कोशिश करेगी, नाम कमाने की कोशिश करेगी, क्योंकि अभी पता होगा कि अभी आमने सामने कोई चुनाव भी नहीं है, सरकार पर उतना दबाव नहीं है जितना होना चाहिए और इस कारण सरकार उतना जल्दबाजी में भी नहीं है। सरकार अभी तो कोई चुनाव ही नहीं है, इलेक्शन रहता तो कुछ अलग बात रहती, क्या कुछ कर लगे। दो उनको पता है कि अधिक से अधिक जो है आंदोलन होगा, आंदोलन भी कितने दिन चलेंगे, फिर जो आंदोलन को दबा दिया जाएगा आश्वासन देके। तो इस तरह से कह सकते हैं कि ये नहीं कि इसका मतलब जो है अभी नियुक्ति पत्र दिए दिया जाए। हाँ, लेकिन इस बात पर चर्चा हो रही है कि जो है जिस प्रकार से सोनी कुमारी का जो जजमेंट आया है उस आधार पर पंचायत सचिव और टीजीटी का रिजल्ट किस प्रकार से दिया जाए उस जजमेंट के आधार पर ही इसकी समीक्षा जरूर की जा रही है। और जहां तक सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट का बात है, वेट करने की बात है, तो अभी सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट कब तक आएगी कुछ भी कहा नहीं जा सकता है। और सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट जो है साल, दो साल, पाँच साल, दस साल भी लग सकता है। ऐसा नहीं कि सुप्रीम कोर्ट में तुरंत सुनवाई हो जाएगी और तुरंत उसका जजमेंट आ जाएगा। जो भी वेट कर रहे हैं उन स्टूडेंट्स को मैं कहना चाहूँगा कि सरकार जो कर रही है और करना चाहती है जो झारखंड हाई कोर्ट के जजमेंट के आधार पर ही और जो भी उसके बाद आए या फिर कुछ भी दायर किया गया उसके आधार पर, तो वही वही अच्छा रहेगा और उस पर ही सब सर्वसम्मति से सरकार जो है इस पर कुछ विचार कर सकती है। इस पर आपकी क्या राय है? पॉजिटिव वे में आप अपनी राय रख सकते हैं कि सरकार क्या कुछ करने वाली है। आपके अगर पास कुछ भी न्यूज़ है तो हमारे कमेंट बॉक्स में रख सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, तब तक के लिए जोहार। लाइक कीजिएगा वीडियो को, सब्सक्राइब करिएगा हमारे चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में और इस तरह का वीडियो हम और भी लाने की कोशिश करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।